एक जंगर ने मीनू चुरिया रहती थी मीनू चुरिया काफी ज्यादा महिनती थी मीनू चुरिया का एक चोटा सा कारोबार था जिसमें मीनू चुरिया परिंदुन को मीठे मीठे आम बेचकर काफी ज्यादा मनाफ़ा कमाती थी मीनुचुरिया रुजाना एक आम के पेर से काफी सारे आम तोड़ा करती थी और वो आम का पेर भी बहुत अच्छा था मीनुचुरिया तुम मुझ पर से रुजाना जो ये इतने सारे आम तोड़ती हो क्या ये सारे आम दिख जाती है हाँ हाँ पेर भाया मैं आपके उपर से जितने भी आम तोड़ती हूँ मेरे सारे दिन में ये सारे आम बेच देती हूँ मेलु चुरिया ये तो बहुत अच्छी बात है बस इसी तरह मेनत करती रहो और बहुत ज्यादा मुनाफ़ा कमाती रहो आपका बहुत बहुत शुक्रिया पेर भाया चले अपने चलती हूँ मुझे जाकर ये सारे आम भी बेच में है फिर मेलु चुडिया आम की तोकड़ी लेकर उन आमों को बेच में निकल जाती है आम ले लो, बीखे रसीले आम ले लो, ताजे ताजे आम ले लो आज़ो सारे जल्डी-जल्डी से आम ले लो मीनुचृ़िया की आवास सुनकर वहाँ एक कवा आता है और मीनुचृ़िया से कहता है चृड़िया यह आम तो देखने में काफे ज़्यादा अच्छे लग रहे है कहीं ये आम उपर से अच्छे और अंदर से खराब नहीं है ना नहीं नहीं कालो कवे ये आम बहुत ही जादा मज़ेडार है अच्छा ऐसी बात है लाओ मुझे एक दरजन आम दे दो मैं अपनी रानी कवी को जाकर ये आम खिलाऊँगा फिरो कालू कवा एक डर्जल आम लेकर वहां से चला जाता है वाँ, आज तो सबो ही सबो मेरे एक डर्जल आम बिख ले लगता है आज जल्गी मेरे इस सारे आम बिख जाएंगे कालू कवे, तुम ये आम कहां से ला रहे हो मुझे भी बताओ, मुझे भी आम लेने है तोते भाई, मैं तो ये आम मीनु चड़िया से लेकर आ रहा हूँ आपको भी आम लेने है क्या? हाँ हाँ, कानु कवे, मुझे भी आम खरीदने है मेरी बीवी को आम बहुत पसंद है इसलिए तुम मुझे बताओ, मीनु चड़िया कहां बैठी है? फिर मुकवा तोते को रास्ता बताता है और तोता मीनु चड़िया के पास आम खरीदने चला जाता है मीनु चड़िया, इतनी मुश्किलों से मैं तनी दूबता हूँ आया हूँ मुझे तुम से आम खरीब में है मेरी बीवी को आम बहुत पसंद है इसलिए तुम मुझे एक बर दिन आम दे दू लेकिन मीनु चड़िया, ख्यां लखना के आम अंदर से खराब ना हूँ नहीं पर मेरी बीवी मुझे बहुत मारेगी मिचो दोपे, तुम सिकर ना करो ये आम बहुत ही ताजा और नज़ेदार है तुम्हारे बीवी ये आम काकर हुश हो जाएगी ठीक है मीनु चुरिया, अज़े तुम करती हो तो मुझे एक बर दिन आम दे दू फिर वो पोपा भी एक तरजन आम लेकर चला जाता है वाह बई वाह मेरे आम तो कितनी जादी दिख रहे हैं बस ये तोड़े से आम बाकी है ये भी दिख जाए तो मैं घर चली जाओंगी शाम हो जाती है और मेरे जुडिया के सारे आम दिख जाती है आज मेरे सारे आम कितनी जादी दिख रहे है वरना तो आम बेच से बेच से रात हो जाती थी लेकर आज तो मेरे आम जोड़ी दिख रहे है चलो मैं आम के पेर के पास चाती हूँ और उन्हे शुक्रिया कहती हूँ ये कहकर मीनुचुडिया आम के पेड़ के पास चली जाती है मीनुचुडिया तुम बोलो बोलो इस वक्त तुम यहां कैसे आई है पेड भया कोई खास बात नहीं है बस मैं आपको शुक्रिया कहनी आये थी आपकी वज़ा से में रुजाला कितना मुनाफा कमाती हूँ आप जो मुझे आम देते है वो आम इतने मज़ेदार होते है कि सभी परिंडे मुझे आम ख्रीद लेते है हाँ मीनुचुडिया ये तो है मुझे पर लगे सारे आम बहुत ही मुझेदार होते है मीनु चडिया तुम युकीन नहीं करोगी मैं तुम्हारे इलावा अपने उपर से इसी भी परिंदे को आम नहीं तोड़ने देता हूँ एक सिर्फ तुम ही हो जिसे मैं आम तोड़ने देता हूँ फिर भीया यह तो आपका मुझे पर इस्तान है और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मुझे कितने सारे आम देते है फिर यह कहकर मीनु चडिया अपने गौंसले के तरफ चली जाती है ये मीनु चडिया तो मेरी वज़ा से कितना मुनाफ़ा कमा रही है और मेरा तो इसमें कोई भी फाइदा नहीं हो रहा है सारा फाइदा तो मीनु चडिया का होता है मेरा तो इसमें कोई भी फाइदा नहीं है बस अब मैंने सोच लिया है अब मैं मीनु चडिया को कोई भी आम नहीं दूँगा इस पूरे जंगल में एक मैं ही वो आम का पेर हूँ जिस पर इतने मज़ेदार आम लगते है तो मैं अपने आम इस मीनू चुरिया को क्यों दो पिस पेर को अपने मीठे रसीले आम की वज़ा से अपने उपर गुमांड होने लगा अगले दिन जब मीनू चुरिया पेर के पास आम तोड़ने के लिए आती है तो वो पेर मीनू चुरिया से कहता है मीनू चुरिया तुम मुझे पर से एक भी आम मत तोड़ना आज के बाद मैं तुम्हें अपने उपर से एक भी आम नहीं तोड़ने दूगा चलो चली जाओ यहां से तुम पर क्यों पेर भाया आखे ऐसी क्या बात हो गई जो आप मुझे अपने उपसे ये मीठे रुखीले आम तोड़ में नहीं बेहे हो मेनु चुडिया मैं अपने इतने मज़ेदार आम तुम जैसी छोटी मुटी चुडिया को नहीं दे सकता हूँ चलो यहां से और दुबारा यहां मत आना ये मेनु चुडिया काफी ज़्यादा उदाफ होकर वहां से चली जाती है ये सब होता हुआ एक जादुई परी देख लेती है वो जादुई परी पेर का गुमंट देखकर काफी ज़्यादा गुस्टे में आ जाती है ये आम का पेर तो काफी ज़्यादा गुमंट करने लगा है इस आम के पेर को मुझे सब्बत ही खाना ही पड़ेगा फिर वो जादोई पर अपने जादो से इस पेर के सारे आम गायब कर देती है आप इस पेर को पता चलेगा कि गुमन्द का क्या इंजाम होता है अगली सुबो मीनुचुरिया कहती है चलो मैं पेर वहीया से पास जाती हूँ क्या पता कल्बो किसी बास पर बुस्ता हूँ मैं एक बार फिर उनके पास जाती हूँ क्या पता आज ममजेत में आम दे दे ये सोचकर मीनुचुरिया आम के पेर के पास चली जाती है अरे पेर गईया ये क्या हो गया आपके सारे आम कहा चले जाए ना जाने मीनुचिडिया ये सब क्या हो गया मेरे उपर से सारे आम कहां गाइब हो गये मीनुचिडिया मैंने अपने मीठे रसीले आमों पर घुमाण किया था क्या पता ये मुझे उसकी सजा मिली हो मीनुचिडिया मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारे साथ बहुत दिल किया है उस पेड़ को मेनु चिड़िया से मौसी मांता देख कर वो परी काफी ज़्यदा खुश हो जाती है इस पेड़ को अपने गुमर्ट की सजा मिल गई है अब मुझे इस आम के पेड़ को उसे आम लुटा देने चाहिए फिर वो जादुई परी उस आम के पेड़ के सारे आम उसे लुटा देती है अब से वो पेड़ कभी भी वुमर्ट नहीं करता था और मेनु चिड़िया को काफी सारे आम तोड़ने देता था